हेलो my dear students, मैं आप लोग का SKS SIR. तो सर आज के वीडियो सेशन क्लास में आप क्या लेकर आए हैं? तो आज के वीडियो सेशन क्लास में मैं आप लोगों को एक बहुत बड़ा जो है सतर्क करना चाहता हूं। क्या सतर्क है कि जो जो स्टूडेंट calcuttauniversity का सिक्स सेमेस्टर में इस बार एग्जाम दिए थे और उनका जो है रिजल्ट आउट पिछला मंथ ही हो चुका था, मीन्स अगस्त के महीने में, और उनका कोई ना कोई एक पेपर में या दो पेपर में, चाहे वो आर्ट्स के, कॉमर्स के, साइंस के है, अगर वो सप्ली खाए हैं, मीन्स लास्ट सेमेस्टर अगर कोई स्टूडेंट सप्ली खा जाता है, बड़ा अफसोस लगता है। क्योंकि देखिए आप कुछ ना कुछ जो है जरूर दिल में जो है एक मकसद लेकर आए थे, क्या कि चल भाई फर्स्ट सेमेस्टर में सप्ली खाए, कुछ बात नहीं है, उसको थर्ड में निकाल लेंगे। सेकेंड में अगर सप्ली कोई पेपर में अगर खा रहे हैं तो उसको फोर्थ सेमेस्टर में निकाल रहे हैं। लेकिन सिक्स सेमेस्टर में अगर, अगर आप आ करके अगर कोई एक पेपर में सप्ली खा जा रहे हैं तो इसका मतलब तो यह हुआ, आपको एक चीज याद रखना चाहिए, लूडो छक्का आप खेले हैं तो लूडो छक्का में आप देखिएगा 98 में कि 97 में एक ऐसा सांप काट देता है, डायरेक्ट आप 7 में आ जाएंगे, डायरेक्ट आप 7 पे आ जाते हैं। मीन्स आपको फिर एक साल, मतलब जो जो 3 साल का ग्रेजुएशन है वो आपका कितना साल का हो जाएगा, 4 साल हो जाएगा। क्योंकि ऐसा तो नहीं है सिक्स सेमेस्टर में जो आप अगस्त महीना में सप्ली खाए हैं, 3 महीना बाद आपको फिर से एग्जाम देने मिलेगा, फिर तो वही आपको जो है एक साल के बाद में फिर से एग्जाम देने मिलेगा। तो सर आज के वीडियो में आप हम लोगों को क्या इन्फॉर्म करना चाहते हैं, क्या एडवाइस देना चाहते हैं? तो आज मैं आप लोगों को मैं एडवाइस देना चाह रहा हूं क्या कि कोई भी स्टूडेंट अगर सप्ली खाए हैं, खास करके उस स्टूडेंट को मैं बोल रहा हूं, उस छात्र एंड छात्रा को बोल रहा हूं जो स्टूडेंट पूरा पेपर टच करके आए हैं, पूरा पेपर टच करके आए हैं, तो मैं बहुत बड़ा आप लोगों को सपोर्ट कर रहा हूं, डिमोटिवेट नहीं करने के लिए वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि मैं इतना सुबह से ट्यूशन पढ़ा रहा हूं, अब लास्ट मोमेंट में नाइट में मैं वीडियो बना रहा हूं, डिमोटिवेट नहीं किया। बहुत सारे स्टूडेंट लोग सप्ली खा जाते हैं पैसा के अभाव में, उसको review में नहीं डालते हैं। तो मैं इस वीडियो के जरिए आपको बता देना चाहता हूं कि आप review में डालिए और देखिएगा calcuttauniversity में review में जब मतलब review मतलब recheck में जब डालिएगा तो एक चीज नोटिस कीजिएगा, देखिएगा एक 500 रुपया का भी recheck आता है और एक 120 रुपया का भी recheck आता है, ठीक है। तो 500 रुपया वाला recheck में भी अब आपके मन में डाउट है कि 500 रुपया का recheck में डालूं कि 100 रुपया वाला recheck में डालूं। मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करते हैं, 120 रुपया वाला जो review recheck वाला जो होता है फॉर्म, उसको फिलअप करते हैं कॉलेज में जाकर।
आपको मालूम भी है आपका वो एक सौ बीस रुपये वाला जो recheck में आप डाल रहे हैं, आप डालिए, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको पूरा श्योर है, पूरा हंड्रेड परसेंट कि हम जो लिख के आए हैं, पूरा क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करके आए हैं, लेकिन फिर भी मुझे मार्क्स नहीं मिला, एक या दो नंबर से मेरा थ्योरी पेपर में सप्ली खा गया, आपका ट्यूटोरियल निकल गया, इंटरनल निकल गया, ठीक है, आप किसी में सप्ली नहीं है, लेकिन आपका थ्योरी पेपर जो तीन घंटा पंद्रह मिनट का कोई एक पेपर है उसमें आप सप्ली खा गए। मैक्सिमम स्टूडेंट तो ऐसा भी है, मैं देख रहा हूँ, ठीक है, कि इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, कोई भी सेमेस्टर में जो है उसका, उनका जो है इंग्लिश में सप्ली वो नहीं खाए, लेकिन हुआ क्या है बोली तो इंग्लिश में सिक्स सेमेस्टर में सप्ली खा गए। बताइए, अब इंग्लिश में सिक्स सेमेस्टर में सप्ली खाने वाला कोई चीज है? क्योंकि उससे भी हार्ड हार्ड पेपर, उससे भी हार्ड हार्ड पेपर इंग्लिश का आप जो है सारा जो है प्रीवियस सारा सेमेस्टर में क्लियर कीजिए किए हैं, लेकिन लास्ट सिक्स सेमेस्टर में ऐसा भी तो हार्ड नहीं था इंग्लिश का पेपर। अगर आपको फुल कॉन्फिडेंस है कि हाँ हम लिख के आए हैं, क्योंकि आपके आसपास में क्या होता है, एक दो एग्जाम्पल जरूर मिलेगा आपके कॉलेज में, आपकी कोई सहेली या मान लीजिए आपके कोई फ्रेंड जो अगला साल recheck में डाले थे, पाँच सौ रुपया लगा था, लेकिन फिर भी recheck में पास नहीं हुआ, एक मार्क्स से फिर भी फेल हो गया, recheck डालने के बावजूद भी फिर भी फेल हो गया। सोच के देखिए थोड़ा सा, आप डेली पचास सौ रुपया खा लेते हैं, अगर आपका पाँच सौ रुपया अगर लग गया, सपोज मान लीजिए डेली बीस रुपया तीस रुपया आप खाते हैं रोल चाउमीन या कुछ भी वाट एवर, तो मान लीजिए आपका पाँच से दस दिन का ही तो सिर्फ आपका जो है खर्चा जा रहा है पाँच सौ रुपया का, आप उसको recheck में डालिए। ऐसा तो नहीं होगा ना कि वो आपकी सहेली recheck में डाली थी, उसका दो नंबर कम था वो निकल गई, काश हम भी डाल लिए होते हैं, हम भी निकल जाते हैं, उस वक्त आपको अफसोस नहीं लगेगा। सोच के देखिए अगर दो महीना बाद जब recheck का, recheck का जब रिजल्ट आएगा, अगर आप बाय the way निकल जाएंगे, कितना बड़ा आपका एक साल बच जाएगा। आप आगे क्या कर सकते हैं, एम ए में एडमिशन करवा सकते हैं, एम कॉम कर सकते हैं, या मान लीजिए कोई बी एड का कोर्स कर सकते हैं, या कोई डिप्लोमा कर सकते हैं, या मान लीजिए कि अपना कोई कोर्स करके या अपना खुद का बिजनेस वगैरह सेटअप कर सकते हैं। लेकिन एक पाँच सौ रुपया के लिए आप अगला साल फिर से एग्जाम दीजिएगा, ऐसा मत कीजिए। मेरा यह वीडियो बनाने का मकसद यह है उन सारे स्टूडेंट लोगों के लिए जिनका मकसद यह है कि recheck में डाले कि नहीं डाले, ठीक है। तो आपको अगर ये वीडियो अगर सपोर्टिव लग रहा है, कुछ भी सपोर्ट मिला हो, प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि calcuttauniversity से रिलेटेड मैं एकदम अपडेट और कुछ भी एडवाइस अगर आपको लेना है प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखिए, मैं आपको जो है वहाँ आपके क्वेश्चन का रिप्लाई जरूर मारूंगा। अगर कोई आपका प्रीवियस, अगर अभी मान लीजिए fourth semester, fifth semester, third semester में किसी पेपर में अगर आपका सप्ली है तो मुझसे कांटेक्ट कीजिए। वो भी नहीं, आपको मान लीजिए प्रीवियस कोई क्वेश्चन पेपर में नहीं मिल रहा है, या सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, या मान लीजिए आप क्लास ज्वाइन नहीं करना चाहते हो, सिर्फ नोट्स कलेक्ट करना चाहते हैं, मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए। ठीक है, मेरे दिए हुए नंबर में मुझे कांटेक्ट कीजिए। मैं खिदिरपुर कोलकाता में क्लास करवाता हूँ। लेकिन सबसे बड़ा मुझे इस बात का दुख होगा इस वीडियो को देखने के बाद में, अगर आपका मान लीजिए किसी पेपर में सप्ली है या बार बार आप जो है दो अटेम्प्ट दे चुके हैं फिर भी आपका नहीं निकल रहा है, तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट कीजिए। शायद जो है आपका कंफर्म जो है निकाल दूँ आपका पेपर, क्योंकि साल बहुत कीमती होता है। क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट को मैं क्या किया हूँ, लास्ट मोमेंट में भी बच्चा एडमिशन मेरे पास किया है, तो मैं उनको जो है पेपर उनका जो है पास आउट करवा देता हूँ। क्या है, मास्टर ब्लास्टर क्वेश्चन दे दूंगा जिससे कि बंदा का बेड़ा पार हो जाएगा। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर कीजिए, उन सारे स्टूडेंट को शेयर कीजिए जो हिम्मत हार चुके हैं calcuttauniversity से और इस साल निकलना चाहते हैं। ठीक है, और भी कुछ मन में डाउट हो तो मुझे कमेंट जरूर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़, और लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा।